भी जो वर्दी इसमें एक आइदेंटिटी एक पहचान तो मिलती है समाज के लेए काम कर सकते हैं जिब्मेदारी और एक चुनौती का भी हैसास होता है और अगर एक महिला को वर्दी में देखते हैं और इससे उनको कही ना कही थोड़ा भी मोटिवेशन और इंस्पिरेशन रहता है सर ये मेरे लिए असली उपलगती रही जाइन सर मेरा नाम रंजीता है मैं हर्याना से हूँ और मुझे राजसान काडर अलोकेट हुआ है सर मेरी डिस्ट्रिक्ट प्राक्टिकल ट्रेनिंग के दोरान शुरुवात में ही एक आती विशम लॉइन ओर्डर सिचुएशन का जिले में सामना करना पड़ा सर इस दोरान मुझे सैयम के स्पेशली पुलिस फोर्सिज में सैयम के महत्व का ग्यान हुआ सर क्योंकि लगबग सभी तरह के आंतरिक सुरक्षा के मामले हो या लॉइन ओर्डर की सिचुएशन हो वहाँ पर हम अपने ही देश की नागरिकों का सामना कर रहे होते हैं और इस परिस्तिती में ये जरूरी हो जाता है ति आवश्यक है कि हम सैयम बढ़ते हैं और जैसा कि सर हमारी अकादमी में भी काफी जगे हम ये पढ़ते हैं कि सरदार पटेल जिने आईपेस प्रोबेशनर्स और आईपेस अधिकारियों को संबोदित करते हुए कहा था कि अगर कोई जिस शर्ण एक पुलिस अधिकारी अपना सैयम खो देता है उसी शर्ण वो एक पुलिस अधिकारी नहीं रहता तो सर और इस ट्रेनिंग के दौरान सर चाहे वो अकादमी में हो या चाहे वो जिले की जो विवारिक प्रिशिक्षन था उसकी दौरान हो ये लगातार हैसास होता रहा कि जो पुलिस के आदर्श हैं जो मूले हैं जैसे की धैरे हो सैयां हो है साहस हो उसका सर मुझे लगातार अभास होता रहा रंजीता जी आपने ट्रेनिंग के दौरान जो भी उफलब्दिय हासिल किये हैं उनके लिए आपको बहुत-बहुत बधाई और अभी अतुल जी आपका वरण भी कर रहे थे आपके बारे पढ़ और सुन रहा था तो लगा कि आपने हर जगे अपना सिक्का जमाया है आपने जो कुछ भी हासिल किया है उसे आपके घर, गाउं और अडोस परोस में अब बेटियों को लेकर बढ़लाव दिखता है या नहीं क्या अनुभव आता है सर प्रतम धनेवाद सर सर आसपास जो परिवार है, परिवार गण है, मित्र गण है, समाज है सर हमारे जैसी सेलेक्शन के बाद में पता चला कि सेलेक्शन हुआ है तो विभिन वर्गों से सर कॉल्स आए, कि आप आईए और हमारे यहां बच्चों से बातचीत कीजे और उसमें विशेशता सर जो गर्ड चाइल्ड था सर उस पर फोकस रहा कि आप उन से बात कीजे क्योंकि आप एक मोटिवेशन एक रोल मॉडल की तरह आर्ट कर सकते हैं सर यही अनुभव मेरा जिले में भी रहा वहां पर भी काफी बार ऐसा अफसर आया जहां पर मुझे बुलाया गया कि मैं विशेशता हा महिला स्टूटिन से बात करके उनको मोटिवेट करूँ उनको इंस्पायर करूँ और कही न कहीं सर यह जो वर्दी है इसमें एक आइडेंटिटी एक पहचान तो मिलती है और एक जिमेदारी और एक चुनौती का भी हैसास होता है और अगर एक महिला को वर्दी में देखते हैं और इससे उनको कहीं न कहीं थोड़ा भी मूटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलता है सर यह मेरे लिए असली उपलब्दी रहेगी रंजिता जी आपकी योग में भी भहुत रूची है आपने जो पढ़ाई की उससे लगता है कि आप प्रत्रकार का शेतर में आगे बढ़ना चाहती थी तो फिर इस रास्ते में आप कैसे पहुँच गई सर यहाँ पर भी एक कहानी है सर मुझे लगता है कि मैंने निजी शेतर में काम किया है इससे पहले लगबग आटना साल परन्तों सर मैं कुछ ऐसा एक काम करना चाहती थी जिसका असर मुझे तुरंट और तुरंट देखने को मिल सके और समाज के करीब से मैं उस समाज के लिए काम कर सकूँ सर क्योंकि निजी शेतर में आप एक आपका दायरा बहुत सीमित रहता है तो वहाँ पर उसका वो व्यापक तरीके से आप अपनी चाप नहीं छोड़ सकते हैं तो प्रशासनिक सेवा हो या पुलिस सेवा हो सर या आपको ये मौका देती है और जहां तक वर्दी का सवाल है सर सो इसमेत मुझे ये बेहदी जिम्मेदारी और सम्मान की बात है कि मुझे भारती पुलिस सेवा का हिस्सा होने का अफसर मिला है हजर हजरी आपने अपने लिए कोई ऐसा लगस्त है किया है जो आप देश की पुलिस व्योस्ता को बहतर बनाने लिए जरूर अमल में लाना चाहेगी सर पुलिस को मुझे याद है सर पिछले दफ़ा जब आपका ये इंटराक्शन हुआ था तो आपने कहा था जहां पुलिस की बात आती है जबında भल इसके प्रयोग की बात आती है तु सर अगर मेह फील्ड में जाकर पुलिस की छवी को सद्धार ने उस को बहतर करने उसमें किसी भी प्रकार का अगर योगदान दे पाऊंगी पुलिस को अकसेसिबल बनाने के लिए, पुलिस स्टेशन को एक्सेसिबल बनाने के लिए, ओवरॉल जो इमेज है पुलिस की, अगर उसको जरा भी इंप्रूफ करने में, अगर मेरा योगदान रहाज सर हूँ, मेरे लिए बड़ी उपलबती रहेगी और मेरा लक्ष्य भी रहेगा. रंजिता जी, जो मैंने आपकी विश्य में जाना, सुना, आपको एक मैं ऐसे ही अड़वाईज देना चाहूँगा, कि अपनी और वो अपनी ड्यूटी से जूड़ा हुआ नहीं है, आपको जहां भी ड्यूटी का अवसर मिले, सब्ताह में एक घंटा, किसी ने किसी गर्ल स् कीजिए, यह जीवन भर इस क्रम को बनाए रखिए, सब्ताह में एक घंटा, किसी ने किसी गर्ल स्कूल में जाना, उन बच्चियों से मिलना, बाते करना, उनसे चर्चा करना, और दूसरा हो सके, अगर योगा की आपकी प्रक्टिस कंटीनूर रहती है, तो कहीं खूले बच्चियों के लिए, योगा का एका क्लास भी चलाइजी, जिसमें आप बिच पिच में जाये करें, और्गनाइज करें, यह आपकी डूटी के सिवाए कुछ काम कीजिए, आप देखिए इसका असर कुछ जादा ही होगा, खैर आपसे जो जो बाते हुई हैं, मैं आपको बहुत-बहुत सुपकामना है देता हूँ, तेकि हर्याना हो या राजता, हम सभी जानते हैं कि बीते कुछ वर्सों में बेटियों को आगे बढ़ाने में काफी काम हुआ है, आप इन दोनों राज्यों में सामाजिक चेतना की लहर को मजबूत करने में अपनी भूमी का बह समझ है, वो आज पूलीच की एक बहुत-बड़ी जरूरत है, उमीद है कि इसका भी आप भरपूर प्रहोग आने वाले समय में करेगी, मेरी आपको बहुत-बहुत शुपकामना है देनेवाद सर, जाइन सर, जिब्मेदारी और एक चुनाथी का भी हैसास होता है, और अगर एक महिला को वर्दी में देखते हैं और इससे उनको कहीं ना कहीं थोड़ा भी मूटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलता है सर, ये मेरे लिए असली उपलब्दी रहेगी रंजिता जी, आपकी योग में भी बहुत रूची हैं, आपने जो पढ़ाई की उससे लगता है कि आप प्रत्रकार का शेत्र में आगे बढ़ना चाहती थी, तो फिर इस रास्ते में आप कैसे पहुँच गई? सर, यहां पर भी एक कहानी है, सर, मुझे लगता है कि मैंने निजी शेत्र में काम किया है इससे पहले लगबग आटना साल, परन्तों सर, मैं कुछ ऐसा एक काम करना चाहती थी, जिसका असर मुझे तुरंट और तुरंट देखने को मिल सके, और समाज के करीब से मैं उस समा आज के लिए काम कर सकूँ